वेल, तो hey guys welcome to the my channel Manish Pankaj. तो वेल, इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि SummerSlam 2022 के अंदर Roman Reigns versus Brock Lesnar के मैच में क्या हमें काफ़ी बड़ा चेंज देखने को मिल सकता है। सो, इसको लेकर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट है। सो, इस थिंग के ऊपर डिटेल में डिस्कस करेंगे। एंड SummerSlam 2022 का एक काफ़ी बड़ा मैच जो कि कैंसिल होते हुए दिखाई दे चुका है, अब वो हमें SummerSlam 2022 में नहीं देखने को मिलेगा। तो इस थिंग के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। एंड I think आप लोग को पता है कि SETH Rollins के साथ में हमें क्या देखने को मिल रहा है। सो SETH Rollins का हमें क्या प्लान देखने को मिलेगा SummerSlam में, तो इसको भी लेकर एक काफी ज्यादा अच्छी अपडेट है। एंड ऑल्सो WrestleMania 40 को लेकर ऑफिशियली अनाउंसमेंट देखने को मिल चुका है कि WrestleMania 40 हमें कहां पे देखने को मिलेगा, उसका डेट एंड लोकेशन पता चल चुका है। एंड और भी अच्छी खासी अपडेट्स होने वाली है इस वीडियो के अंदर। तो भाई मैं बहुत ही ज़्यादा रिकमेंड करूंगा कि आप इस वीडियो को मिस मत करना, लास्ट तक जरूर देखना। ओके सो let's start करते हैं वीडियो को। उससे पहले जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती है। सो ऑफकोर्स भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके तो चलते हैं फिर टॉपिक पे आते हैं। ओके सो फर्स्ट अपडेट की बात कर ले तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है BIG E की तरफ से। सो BIG E जो कि हमें रिसेंट के द MMA हावर के पॉडकास्ट में देखने को मिले थे, जहां पर the BIG E ने जो कि अपने मेडिकल खर्चों को लेकर काफी कुछ यहाँ पे बताते हुए दिखाई देते हैं, जहां पर इनका ये कहना था कि उनको एक भी पैसा नहीं भरना पड़ा है अपने मेडिकल के लिए, यानी कि जो भी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिली है उनके नेक इंजरी के बाद और जो भी खर्चे हुए मेडिकल के, जो भी सारी चीज़ें ट्रीटमेंट हमें देखने को मिल रही है वो BIG E ने बिल्कुल भी खर्च नहीं किए हैं। यानी कि WWE ऑफिशियल्स WWE यहाँ पर इन सारी चीज़ों को देख रही है। तो ये कुछ हमें यहाँ पे बताते हुए दिखाई देते हैं जो कि BIG E the MMA हावर के पॉडकास्ट में। सो अगली अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है इस हफ्ते के NXT के व्यूवरशिप की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि इस हफ्ते का जो हमें NXT देखने को मिला था, इसकी जो व्यूवरशिप देखने को मिली है वो 6 लाख देखने को मिली है। सो पिछले कुछ हफ्तों से जो कि NXT की व्यूवरशिप वो हमें 6 लाख के अराउंड में घूमते हुए दिखाई दे रही थी, लेकिन 6 लाख पार नहीं कर पा रही थी। सो फाइनली 6 लाख हमें क्रॉस होते हुए दिखाई दी है। तो इस हफ्ते NXT की व्यूवरशिप जो कि 6 लाख हमें देखने को मिली है। सो अगली अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है WrestleMania 40 की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि WrestleMania 40 का official date and location announce हो चुका है। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि हमें यहां पर जो WrestleMania 40 है वो देखने को मिलेगा लिंकन फाइनेंशियल फील्ड यानी कि LFF इन फिलाडेल्फिया, यानी कि फिलाडेल्फिया में हमें देखने को मिलेगा WrestleMania 40। एंड जैसा कि हम सभी लोग को पता है कि फिलाडेल्फिया का क्या खतरनाक जो कि ECW से रिश्ता है एंड ECW को फिलाडेल्फिया ऑफकोर्स यहाँ पे सभी लोग जानते हैं कि हमें क्या यहाँ पे हिस्ट्री है इनके बीच में। तो हमें WrestleMania 40 फिलाडेल्फिया में देखने को मिलेगा, जहां पे एक्सट्रीम चीज़ें हमें देखने को मिल सकती है, जो कि काफ़ी बेस्ट हमें यहाँ पे ये अनाउंसमेंट देखने को मिला है कि WrestleMania 40 हमें फिलाडेल्फिया में देखने को मिलेगा। और इसका डेट है जो कि 6 और 7 अप्रैल, यस दो नाइट्स का हमें WrestleMania देखने को मिलेगा, 6 अप्रैल एंड 7 अप्रैल 2024 को।
तो काफ़ी अच्छी बात है, यहाँ पे दो नाइट्स का हमें WrestleMania देखने को मिलेगा और फिलाडेल्फिया में देखने को मिलेगा। सो भाई आपको क्या लग रहा है, मतलब कैसा WrestleMania हमें होते हुए दिखाई दे सकता है 40? वैसे ऑफकोर्स 39 अभी हुआ नहीं है, तो 40 का क्या ही एक्सपेक्टेशन करें। तो देखते हैं भाई वैसे हमें WrestleMania 40 तक क्या क्या चीज़ें चेंजेस होते हुए दिखाई देती हैं। सो आप लोगों का क्या एक्साइटमेंट है इस चीज़ को लेकर, इस अनाउंसमेंट को लेकर, वो मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो। सो वैसे अगली अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है लिव मॉर्गन की तरफ से। सो लिव मॉर्गन जो कि अपने रिसेंट के इंटरव्यू में कहते हुए दिखाई देती हैं कि उनका ये मानना है कि WWE को हर एक यंग सुपरस्टार को पुश करना चाहिए, यंग टैलेंट को पुश करना चाहिए। तो ये कुछ हमें यहाँ पे लिव मॉर्गन कहते हुए दिखाई देती है। लेकिन I think मुझे लगता है कि ये गलत है। अगर सभी को पुश करेंगी तो भाई बहुत सारे ऐसे सुपरस्टार्स हैं जो कि टॉप सुपरस्टार्स हैं, उनमें से नाराज भी हो सकते हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो सकती है कि जो कि बैलेंस्ड हमें ना देखने को मिले WWE के अंदर। तो ऐसे में सभी को पुश करना इतना तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। सो यहाँ पर WWE जो कि ऑफकोर्स सभी को तो पुश नहीं कर सकती, लेकिन यहाँ पे कुछ सुपरस्टार जो कि पुश होते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो ये जो स्टेटमेंट देखने को मिला है लिव मॉर्गन की तरफ से, ये उतना सीरियस लेने वाला नहीं है। सो अगली अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है स्टेफनी मैकमैहन की तरफ से। सो स्टेफनी मैकमैहन को लेकर फ्रेडी जूनियर जो कि हमें WWE के फॉर्मर राइटर देखने को मिलते थे, तो यहाँ पर उन्होंने काफ़ी कुछ बढ़िया स्टेटमेंट दिया है और खतरनाक स्टेटमेंट दिया है, जहां पर फ्रेडी जूनियर का मानना यह है कि जो स्टेफनी मैकमैहन है फिलहाल के टाइम पे जो सीईओ है, प्रेसिडेंट ऑफ WWE है, तो ऑफकोर्स उनके हाथ में ये पूरा WWE देना एक काफ़ी ज़्यादा सेफ डिसीजन है, क्योंकि स्टेफनी मैकमैहन अपने फादर के लेगेसी को बचाने के लिए, अपने फादर के किंगडम को बचाने के लिए कुछ भी कर सकती है। तो ये कुछ यहाँ पे फ्रेडी जूनियर का कहना था और उन्होंने ये सारी चीज़ें एक्सपीरियंस की हैं, तो इसकी वजह से उनका ये मानना है कि स्टेफनी मैकमैहन जो कि एज अ सीईओ और एज अ WWE प्रेसिडेंट जो कि काफ़ी बेस्ट थिंग हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है, और स्टेफनी मैकमैहन जो कि एक स्टोन किलर है इस चीज़ को लेकर एंड WWE को लेकर, तो ये कुछ हमें यहाँ पर जो कि बताते हुए दिखाई देते हैं फ्रेडी जूनियर जो कि स्टेफनी मैकमैहन को लेकर, जो कि ऑफकोर्स भाई सुनने में काफ़ी बढ़िया बात लग रहा है। और स्टेफनी मैकमैहन ऑफकोर्स यहाँ पे शेन मैकमैहन वैसे नहीं है, लेकिन स्टेफनी मैकमैहन अपने फादर के लेगेसी को बचाने के लिए, इस किंगडम को बचाने के लिए कुछ भी कर सकती है। तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है, अगर कोई हमें डेंजर सिचुएशन देखने को मिला तब, नहीं तो WWE को वैसे कोई प्रॉब्लम तो है भी नहीं। तो ये कुछ हमें यहाँ पे बताते हुए दिखाई देते हैं। तो अब तो लग रहा है कि ऑफकोर्स भाई WWE बहुत ही बड़े सेफ हैंड में है, ट्रिपल एच क्रिएटिव, और इसके बाद तो हमें यहाँ पे Stephanie McMahon as a CEO. So अगले अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है JBL की तरफ से। सो JBL जो कि रिसेंट के टॉक शो में यहाँ पर जो कि प्रिडिक्ट करते हुए दिखाई देते हैं कि Roman Reigns and Brock Lesnar में से कौन से सुपरस्टार को जीतना चाहिए एट SummerSlam. तो यहाँ पर JBL का पिक करना था Brock Lesnar. यस, उनके हिसाब से सिर्फ और सिर्फ Brock Lesnar को जीतना चाहिए, ना कि Roman Reigns को। तो ये कुछ हमें यहाँ पे JBL जो कि पिक करते हुए दिखाई देते हैं अपने विनर को लेकर। सो देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि हमें SummerSlam में वैसे क्या देखने को मिलेगा। सो अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है बुकर टी की तरफ से। सो बुकर टी जो कि अपने रिसेंट के हॉल ऑफ फेम पॉडकास्ट में कहते हुए दिखाई देते हैं कि Bray Wyatt को, यस Bray Wyatt को WWE को साइन कर लेना चाहिए। सो ये कुछ जो कि बुकर टी अपने रिसेंट के हॉल ऑफ फेम पॉडकास्ट में कहते हुए दिखाई देते हैं और उनका मानना है कि Bray Wyatt WWE के अंदर काफ़ी ज़्यादा फिट हो जाएंगे, ना कि किसी और प्रोफेशनल Wrestling के कंपनी के अंदर, जो कि WWE के अंदर वो काफ़ी बढ़िया तरीके से फिट होंगे। यहाँ पे एंटरटेनमेंट, स्पोर्ट्स एंटरटेनमेंट को लेकर काफ़ी चीज़ें देखने को मिलती है, उनके कैरेक्टर वर्क काफ़ी बढ़िया है, तो ऐसे में वो WWE के लिए ही बेस्ट है, ना कि किसी और कंपनी के लिए। तो ये कुछ हमें यहाँ पे बुकर टी की तरफ से देखने को मिल रहा है कि Bray Wyatt को और WWE को Bray Wyatt को ही साइन कर लेना चाहिए। सो अगली अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है जेरी द किंग लॉलर की तरफ से। So Jerry the king Lawler जो कि लोगन पॉल को काफी ज्यादा वार्न करते हुए दिखाई देते हैं, यस वार्न करते हुए दिखाई देते हैं रिंग में जाने से पहले, SummerSlam के मैच से पहले, जहां पर जेरी द किंग लॉलर का ये कहना था, YouTuber and social media influencer एक अलग बात है, लेकिन आप अगर WWE रिंग के अंदर आते हो तो ये एक काफी ज्यादा डिफरेंट वर्ल्ड है, इसके अंदर आपको स्टे कर पाना काफी ज्यादा मुश्किल होता है। तो ये कुछ हमें यहाँ पे जेरी द किंग लॉलर जो कि पहले वार्निंग देते हुए दिखाई देते हैं लोगन पॉल को SummerSlam से पहले, तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जो कि ऑफकोर्स भाई देखते हुए से हमें क्या थिंग देखने को मिलता है। ऐसा लग रहा है जेरी द लॉलर जो कि द मिज की साइड लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। सो अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है बैरन कॉर्बिन की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि जो बैरन कॉर्बिन है वो हमें रिसेंट के इंटरव्यू में कहते हुए दिखाई देते हैं कि जो बैरन कॉर्बिन है यानी कि हैप्पी कॉर्बिन है वो हमें कितने और साल तक लड़ते हुए दिखाई देंगे। तो इनका ये कहना था कि मैं सिर्फ और सिर्फ 5 साल और लड़ूंगा, यस 5 से 7 साल और लड़ेंगे एंड इसके बाद जो कि बैरन कॉर्बिन अपना रिटायरमेंट लेते हुए दिखाई देंगे। एंड बैरन कॉर्बिन ये भी कहते हैं कि उनको टीवी पे रह रहकर जो कि शेफ नहीं बन जाना है, तो इसकी वजह से वो हमें 5 साल तक जो कि रिटायरमेंट लेते हुए दिखाई दे जाएंगे। तो ये कुछ हमें यहाँ पे बैरन कॉर्बिन हैप्पी कॉर्बिन की तरफ से देखने को मिल रहा है। सो भाई देखते वैसे कुछ ज़्यादा ही मतलब जल्दी हमें यहाँ पे रिटायरमेंट लेते हुए दिखाई देंगे हैप्पी कॉर्बिन, अगर ऐसा कुछ देखने को मिला तो यहाँ पर हमें ये कुछ देखने को मिल रहा है कि बैरन कॉर्बिन 5 से 7 साल के अंदर हमें रिटायरमेंट लेते हुए दिखाई दे जाएंगे। सो अगली अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है SummerSlam 2022 की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि SummerSlam 2022 का हमें जो मैच देखने को मिलने वाला था SETH Rollins वर्सेस रिडल का, सो ये MATCH CANCELLED हो चुका है। यस ये MATCH CANCELLED हो चुका है, ये मैच पोस्टपोन हो चुका है, ये हमें अभी फिर कभी देखने को मिलेगा, मे बी ये हमें क्लैश एट द कैसल में देखने को मिलेगा, लेकिन SummerSlam में ये मैच हमें नहीं देखने को मिलेगा, इस मैच को कैंसिल कर दिया गया है। एंड इसके पीछे का रीजन यही है कि रिडल को हो चुकी है इंजरी, तो SETH Rollins ने जो रॉ के मेन इवेंट में अटैक किया था वहां पे जो कर्ब स्टॉम्प लगते हुए दिखाई दिया था स्टील स्टेप्स पे, वहां पर वो इंजर्ड हो चुके हैं, जो कि मतलब काफ़ी खतरनाक इंजरी हो चुकी है, जिसकी वजह से हमें रिडल जो कि SummerSlam में कम्पीट करते हुए नहीं दिखाई देंगे। तो ये कुछ हमें यहाँ पे रिपोर्ट्स देखने को मिल रही है और WWE यहाँ पर अनाउंस करते हुए दिखाई देती है the bump के शो पे कि हमें ये मैच नहीं देखने को मिलेगा SummerSlam में। सो इसके बाद हमें सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस की तरफ से एक अपॉलोजी ट्वीट भी देखने को मिलता है, जहां पर SETH Rollins जो कि ट्वीट करके कहते हैं कि For anyone who purchased a ticket to SummerSlam hoping to see me in action, I apologize. I did everything I could over the last 6 months to earn my spot on the show, and but some things are out, out of my control. Thank you for always singing my song. They will hear ya someday. यानी कि ये कुछ हमें यहाँ पे SETH Rollins कहते हुए दिखाई देते हैं। SETH Rollins का यही कहना है कि SummerSlam के लिए जिसने भी टिकट खरीदा था मुझे देखने के लिए मैं माफ़ी मांगता हूँ, क्योंकि कुछ लास्ट छः महीनों से मैं वो स्पॉट अर्न नहीं कर पा रहा जो मेरे को स्पॉट अर्न करना चाहिए, और सारी चीज़ें मेरे कंट्रोल से बाहर जा रही हैं, सारी चीज़ें जो कि अच्छी नहीं लग रही फिलहाल के टाइम पे। और आप लोग जो मेरे लिए हमेशा ये गाना गाते थे जो हमें उनके एंट्रेंस पे देखने को मिलता था, तो वो ज़रूर एक बार फिर से हमें सुनने को मिलेगा किसी दिन। तो ये कुछ हमें यहाँ पे सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस की तरफ से देखने को मिलता है। तो इस ट्वीट के बाद हमें जो कि ट्वीट देखने को मिलता है ट्रिपल एच का भी। सो ट्रिपल एच जहां पर कहते हैं कि I hear you, यानी कि मैं तुमको सुन रहा हूं, तो ये कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मे बी मे बी भाई ट्रिपल एच ने यहाँ पर जो ट्वीट किया है इसका हमें काफ़ी बड़ा सेंस बनते हुए दिखाई दे सकता है, और सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस के लिए हमें कोई नया OPPONENT देखने को मिले या फिर SETH Rollins हो सकता है किसी बड़े मैच के अंदर ऐड होते हुए दिखाई दे सकते हैं। वैसे आप लोग को जानकारी के लिए बता दूं कि जो रिडल की ये हमें इंजरी है, ये इंजरी एक लेजिट इंजरी नहीं है, ऐसा कुछ हमें यहाँ पे रिपोर्ट्स देखने को मिला है, जो कि रिंग साइड की तरफ से भी Wrestling न्यूज़ की तरफ से भी रिपोर्ट्स यही देखने को मिला है कि जो इंजरी है वो लेजिट इंजरी नहीं है, ये एक स्टोरी लाइन के फेब का पार्ट है, यस के फेब का पार्ट है, के फेब के अंदर ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली है। तो ऐसे में एक्सेप्ट कर सकते हैं कि हमें कुछ भी चीज़ें देखने को मिल सकती है। और मे बी ट्रिपल एच का ये ट्वीट हमें यहाँ पर इंडिकेट करता है कि हमें WWE के अंदर SummerSlam जो देखने को मिलेगा उसमें ट्रिपल एच जो कि हमें कुछ ना कुछ ऐसा करते हुए दिखाई दे सकते हैं SETH Rollins के लिए, मे बी कोई एक OPPONENT लाते हुए दिखाई दे सकते हैं, या फिर SETH Rollins को Roman Reigns and Brock Lesnar के मैच में भी डालते हुए दिखाई दे सकते हैं। ऐसा कुछ भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि मेन इवेंट में अटैक करने से पहले रॉ के हमें SETH Rollins और Roman Reigns का फेस ऑफ देखने को मिल रहा था, तो ऐसे में वो भी एक टीज हो सकता है। मे बी ऐसी स्टोरी लाइन भी हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती है, लेकिन उसके चांसेस उतने कम लग रहे हैं। लेकिन फिर भी WWE हमें यहाँ पर प्लान करते हुए दिखाई दे सकती है, जैसा ट्वीट देखने को मिल रहा है SETH Rollins की तरफ से और जैसी हमें यहाँ पर ट्रिपल एच की तरफ से भी ट्वीट देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में चांसेस काफ़ी बढ़िया बनते हैं। तो देखते वैसे WWE यहाँ पर क्या करते हुए दिखाई देती है। लेकिन भाई देखते हैं SummerSlam के लिए एक मिस्ट्री थिंग हमें यहाँ पर देखने को मिल चुका है कि SETH Rollins का क्या देखने को मिलेगा, क्या SETH Rollins का कोई OPPONENT होगा या फिर नहीं होगा, या फिर जैसा ट्वीट देखने को मिल रहा है कि SETH Rollins हमें शायद से नैशविल में देखने को मिलेंगे भी, SummerSlam में देखने को मिलेंगे भी या फिर नहीं देखने को मिलेंगे, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है। तो देखते हुए हमें क्या थिंग देखने को मिलता है एंड होप करते हैं कि भाई SETH Rollins के लिए काफ़ी कुछ देखने को मिल जाए। बहुत लोग यहाँ पर ट्वीट करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि SETH Rollins के लिए जॉनी गर्गानो आने चाहिए, SETH Rollins के लिए Bray Wyatt तक को यहाँ पे जो कि बताया जा रहा है, और SETH Rollins को बताया जा रहा है कि मे बी वो Brock Lesnar और Roman Reigns के मैच में ऐड होते हुए दिखाई दे सकते हैं। सो let's see भाई वैसे हमें क्या थिंग देखने को मिलता है। सो अगली अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है तो tribal chief head of the table Roman Reigns की तरफ से। सो Roman Reigns का फाइनली हमें यहाँ पर रिएक्शन देखने को मिलता है और ये रिएक्शन था विंस मैकमैन के रिटायरमेंट को लेकर, जहां पर Roman Reigns जो कि अपने रिसेंट के इंटरव्यू से आते हुए दिखाई देते हैं, तो वहां पर उनसे क्वेश्चन पूछा जाता है जहां पर Roman Reigns का ये कहना था कि विंस मैकमैन उनको उनके लिए वो लक गुड लक जो कि यहाँ पर विश करते हैं और कहते हैं कि उनका फ्यूचर काफ़ी बढ़िया हो और it's been great. तो ये कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिलता है Roman Reigns की तरफ से। सो वैसे आप लोगों का क्या ओपिनियन है भाई इन सारी थिंग्स के ऊपर, वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। वेल, वैसे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना है कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके जरूर फॉलो भी कर लेना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं। सो ऑफकोर्स भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके सो फिर मिलते हैं वैसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आरकेओ था लगाया।